Hello friends, आज इस वीडियो में मैं आपको पुरानी जीन्स से प्लांटर बनाने का एक ऐसा तरीका बताऊंगी जो कि इतना आसान है कि कोई भी उस तरीके से बस दो मिनट में ऐसा प्लांटर बना सकता है। अब चलिए प्लांटर बनाना शुरू करते हैं। तो Jeans planter बनाने के लिए सबसे पहले एक पुरानी जीन्स लीजिए और फिर उसकी दोनों लेग्स के नीचे वाले पार्ट्स को ऐसे रबर बैंड या थ्रेड से बांध दीजिए। अब ऐसी प्लास्टिक शीट्स या पॉलीथीन बैग्स को दोनों लेग्स में अच्छे से टाइटली भर दीजिए और फिर दोनों लेग्स के इन ऊपर वाले पार्ट्स को हॉट ग्लू की हेल्प से ऐसे अच्छे से पेस्ट कर दीजिए। ये देखिए, अब ये ऐसा लग रहा है। इसके बाद आप कोई भी एक जोड़ी पुराने शूज़ लीजिए और जीन्स की लेग्स के नीचे वाले पार्ट्स को, जिन्हें हमने रबर बैंड से बांधा था, उन्हें शूज़ में डालकर हॉट ग्लू की हेल्प से चिपका दीजिए और फिर शूज़ के बचे हुए पीछे के पार्ट में ऐसे पॉलीथीन बैग्स भर दीजिए। अब जीन्स के वेस्ट वाले पार्ट में ऐसे कोई प्लांट पॉट रख दीजिए और फिर ऐसे एक बेल्ट लगा दीजिए और बस आपका Jeans planter रेडी हो जाएगा। अब आप इस प्लांटर को खड़ा भी कर सकते हैं या फिर ऐसे बैठा भी सकते हैं और इससे ज़्यादा फर्म बनाने के लिए आप इसे पीछे से ऐसे किसी थ्रेड या रोप की हेल्प से किसी चीज़ के साथ बांध दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you and happy gardening.